Welcome to this combat. इस COMBAT में क्वेश्चन हमने सिंपल हार्मोनिक मोशन से लिया हुआ है और यहाँ पर आपका क्वेश्चन DISPLACEMENT पे बेस्ड है। अगेन अगर मैं बात करूँ सिंपल हार्मोनिक मोशन में आपके कुछ ही टॉपिक्स आते हैं, जैसे कि अगर एक पार्टिकल SHM दिखा रहा होता है तो उसके DISPLACEMENT की बात आप करते हो, उसके वेलोसिटी एक्सेलरेशन की बात करते हो, उनके ग्राफ्स की बात करते हो, काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हो, जो एक पार्टिकल जो SHM दिखा रहा होता है उसके काइनेटिक एनर्जी की बात करते हो, उसके पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हो, उसके टोटल एनर्जी की बात करते हो, उनके ग्राफ्स के बारे में आप बात करते हो। और लास्ट में उसी चैप्टर में आप देखते हो टाइम पीरियड ऑफ, अ, मतलब ऑसिलेशन, एक पेंडुलम के लिए एक स्प्रिंग जो ऑसिलेट कर रहा होता है उसके लिए रिलेटेड आप टाइम पीरियड, ये चीज़ आप डिस्कस करते हो SHM वाले चैप्टर में। चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत छोटा है, आप इसको बहुत ही कम टाइम में मास्टर कर सकते हो। तो यहाँ पर इस COMBAT में जैसे कि आप क्वेश्चन देख रहे हो, आपको यहाँ पर क्वेश्चन में बोला गया है कि एक पार्टिकल SHM दिखा रहा है, दैट मीन्स आपको पूरा पता है कि SHM हो रहा है, और उसी SHM, अगर एक पार्टिकल SHM दिखा रहा है उसी का एम्पलीट्यूड आपको निकालना है। दैट मीन्स यहाँ पर आपको एम्पलीट्यूड निकालना है एक ऐसे पार्टिकल का जो SHM दिखा रहा है, और उसकी SHM का इक्वेशन ये देकर है। चलो पहले इक्वेशन में लिखता हूं, आपको इक्वेशन देकर है y is equal to A naught plus A times sine omega t, फिर आपके पास plus B times cos of omega t। और ये होनी चाहिए SHM की इक्वेशन, क्योंकि यहां पर भी ओमेगा टी है और यहां पर भी ओमेगा टी है। SHM का इक्वेशन है ये। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, यूजुअली जब आप SHM की इक्वेशंस देखते हो ना तो यहां पे ए नॉट आपको नहीं दिखाई देता है। तो ये क्वेश्चन इसीलिए इंटरेस्टिंग बन गया क्योंकि यहां पे ए नॉट है। अगर ए नॉट नहीं होता फिर ऐसे क्वेश्चंस आप बुक्स वगैरह में देख ही लेते हो। अब यहां पर आपके पास ए नॉट था ना, उस ए नॉट को किसी तरीके से आपको एलिमिनेट करना है, क्योंकि एक्चुअल में जब आपका पार्टिकल SHM दिखा रहा होता है उसकी DISPLACEMENT का इक्वेशन जब आप देखते हो ना, आप देखते हो कि राइट हैंड साइड में या तो साइन टर्म होगी या तो कोसाइन टर्म होगी या इनका समेशन होगा, लीनियर समेशन होगा, और फर्दर आप देखते हो कि यहाँ पे फ्रीक्वेंसी सेम होती है। दैट मीन्स इस ए नॉट को किसी तरीके से आपको क्या करना होगा, रिमूव करना होगा। वो कैसे होगा, आप सिंपली इसको ट्रांसपोज कर दो। अब ट्रांसपोज करने पे आप बोल सकते हो ये आपके पास y माइनस ए नॉट आ जाएगा, let it be y dash, let it be y dash, और फिर मैं इसको लिखता हूं it is equal to a times sine omega t plus b times cos omega t. अब मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट बोलने वाला हूं, आराम से देखते जाओ। यहां पर y डैश जो है ना, ये एक्चुअल DISPLACEMENT है आपके उस पार्टिकल का जो SHM दिखा रहा है। ये करेक्ट फॉर्म में इक्वेशन है आपके उस पार्टिकल का जो SHM दिखा रहा है। ये अप्रोप्रिएट फॉर्म है, ये इनअप्रोप्रिएट फॉर्म है। इस चीज़ का आपको टेक केयर करना है। अब फर्दर ज़रा यहाँ पर देख लो, यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर आप दो तरीके होते हैं इसको सॉल्व करने के। एक होता है कि आप एनालिटिकली इसको सॉल्व करोगे, क्वेश्चन बहुत खिंच जाएगा वैसे, मगर आंसर आपको फिर भी मिल जाएगा।
दूसरा तरीका होता है फेजर्स को यूज़ करना। अब देख लो फेजर को कैसे यूज़ करोगे। मैं यहाँ पर साइन को एज अ बेस लेने वाला हूँ। कहने का मतलब आराम से देखते जाओ। यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ y dash it is equal to A अपनी जगह पर। मैं लिख सकता हूँ ना इसको साइन ऑफ़ ओमेगा टी, फिर मैं यहाँ पे प्लस ज़ीरो लिख रहा हूँ। मैंने वापस यही लिख दिया, बट मैंने बताया ना साइन आपका बेस है, तो मैंने आर्ग्यूमेंट में ओमेगा टी के साथ क्या लिख दिया, मैंने जीरो लिख दिया। फर्दर अगर मैं बात करूँ यहाँ पे प्लस बी, अच्छा कॉस ओमेगा टी को आप लिख सकते हो ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। कॉस ओमेगा टी को आप लिख सकते हो ना sine omega t plus pi by two, क्योंकि साइन 90 प्लस थीटा क्या होता है, cos theta. Sine 90 plus theta क्या होता है, कॉस थीटा। तो sine 90 plus theta cos theta, तो मुश्किल होना नहीं चाहिए। अब आप देख सकते हो कि इस इक्वेशन में पहला टर्म साइन है, दूसरा टर्म साइन है, मगर यहाँ पर पहली टर्म में आप देखोगे कि ओमेगा टी के साथ जीरो है। That means ये आपका एक रेफरेंस आ जाएगा, जीरो रेफरेंस, जीरो लाइन आपके पास आएगी। फर्दर आप देख रहे हो कि इस साइन में आपका पाई बाई टू है, that means आपका जो दूसरा फेजर होगा वो 90 डिग्री, वो 90 डिग्री पे होगा with respect to the previous phasor. कहने का मतलब क्या, आराम से देखते जाओ। चलो पहले मैं यहाँ पर A time sine omega t plus zero का फेजर ड्रॉ करता हूँ। कैसे ड्रॉ करना होता है आप देख लो कि मैं एक रेफरेंस ले रहा हूँ, ये जीरो है। That means मैं इस बेस लाइन को क्या मान रहा हूं कि ये जीरो को रिप्रेजेंट कर रहा है और एग्जैक्टली इसका मैग्नीट्यूड मैं ए ले रहा हूं, तो ये आपके पास ए है। बराबर वेक्टर के फॉर्म, वेक्टर जैसे आप पढ़ते हो ना, बराबर वैसे वेक्टर का मैग्नीट्यूड और वेक्टर का डायरेक्शन जीरो, वेक्टर का direction zero, parallel to x axis, खत्म। अब जरा दूसरा देख लो, इस वाले पार्ट में आप देख सकते हो कि मैग्नीट्यूड कितना है, बी। अब मुझे ये वाला वेक्टर ड्रॉ करना है, रादर फेजर ड्रॉ करना है, बट आप वेक्टर की तरह इसको ट्रीट कर सकते हो। सो आप देख सकते हो कि अब मुझे ये वाला वेक्टर ड्रॉ करना है, इसका मैग्नीट्यूड कितना लोगे, इस वेक्टर का बी लोगे, पॉइंट नंबर वन। दूसरा पॉइंट, अच्छा ये वेक्टर एग्जैक्टली किस एंगल पे ड्रॉ करना पड़ेगा, 90 डिग्री पे with respect to previous vector, क्योंकि आपके इन दो के बीच का एंगल जो है ना वो यही 90 है। और आप देख रहे हो कि ये वाला पार्ट जो है ये प्लस 90 का मतलब ये आगे होगा, ये लीड करेगा बाय 90 डिग्री। तो अगेन ये आपने पढ़ा होता है, वेव ऑप्टिक्स में पढ़ते हो, एसी में पढ़ते हो फेजर्स के बारे में, नया नहीं होना चाहिए, आप एंट्रेंस में अभी हो, ये चीज़ आपने पढ़ा हुआ है, इसको आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो फर्दर अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर आपके पास इसका फेजर जब मैं ड्रॉ करूंगा ना, वो कुछ इस फॉर्म का आ जाएगा, 90 डिग्री लीड, क्योंकि यहां प्लस आया ना, तो 90 डिग्री लीड, तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए, और इसका मैग्नीट्यूड आपके पास बी होगा। अच्छा आप ज़रा खुद से देख लो, दो वेक्टर्स हैं, दो वेक्टर्स यहाँ पर 90 डिग्री पे है, दो वेक्टर्स ऑर्थोगोनल है, रिजल्टेंट कैसे निकालते हो, रिजल्टेंट कैसे आप निकालते हो? अगेन यहाँ पे तो 90 डिग्री का केस आ गया, अगर 90 डिग्री ना हो, 60 डिग्री हो, 30 डिग्री हो, तो पहले आप रिजल्टेंट का इक्वेशन तो याद करो। आप लिखते हो ना कि R is equal to under root of A square plus B square plus twice A B cos of theta.
यहाँ पर आपका रिजल्टेंट जो है, यहाँ पर आपका जो रिजल्टेंट है वही एम्पलीट्यूड ऑफ ऑसिलेशन होता है। यहाँ पर जो आप रिजल्टेंट इस केस का निकालोगे, इक्वेशन था एस एच एम का, इक्वेशन था एस एच एम का, आपने सिंपली इसको साइन के फॉर्म में लिख दिया, फेजर्स को ड्रॉ किया, यहाँ जो आप रिजल्टेंट निकालोगे वही आपका एम्पलीट्यूड होगा। ये बहुत आसान है। फर्दर अगर मैं बात करूं, थीटा यहां पर 90 है ना, तो कॉस 90 किसके बराबर 0, ये वाला पार्ट आपका वैनिश हो जाएगा 0। दैट मीन्स आपका जो यहां पर एम्पलीट्यूड आएगा वो simply under root of A square plus B square. अब कुछ स्टूडेंट्स होते हैं ना, उनको पता होता है फेजर के बारे में सब कुछ, उनको सारा पता होता है, बट, uh, वो क्या करते हैं, वो एग्जैक्टली जब क्वेश्चन को देखते हैं ना, तो ये क्वेश्चन जब देख लिया तो वो बोलते हैं ठीक है इसका तो एम्पलीट्यूड डायरेक्ट निकल जाएगा, इसका एम्पलीट्यूड जो होगा वो under root of A square plus B square होगा, डायरेक्ट उनको पता होता है। तो फिर वो क्या करते हैं, वो under root of A square plus B square को ए नॉट ऐड कर देते हैं। उनको लगता है कि अब इसको ए नॉट ऐड करना है क्योंकि इसके साथ ना साइन है ना कॉस है, वो ए नॉट को ऐड करते हैं इसी के साथ, और फाइनली वो कोई ऑप्शन है क्या, बहुत सही ए ऑप्शन है, वो ए पार्ट को टिक करते हैं। बट आपका यहाँ पे ए आंसर नहीं है, यहाँ पर जो आंसर आपके पास है वो आपका बी पार्ट है, ए गलत है यहाँ पे। तो जो ऑप्शंस है ना, जो ऑप्शंस यहाँ पर है वो बराबर इस तरीके से दिए होते हैं कि आप गलती करो ही करो। तो और एक बार बोल रहा हूँ, जब भी आपको इस पैटर्न के क्वेश्चन आएंगे ना, आपके साइन और कोसाइन वाले पार्ट राइट हैंड साइड पे आने चाहिए। ये जो डीसी पार्ट है आपका, जिसके साथ ना साइन होता है ना कॉस होता है, इसको किसी तरीके से पहले आप वैनिश किया करो। वैनिश करने का मतलब यही है कि आप इसको ट्रांसपोज किया करो, ये पार्ट फिर जो है ये रिप्रेजेंट करेगा आपका एक्चुअल एस एच एम का DISPLACEMENT का इक्वेशन, और यहाँ से फिर आप पीक निकाल सकते हो और आपका पीक यहाँ पर under root of A square plus B square आ जाएगा। होपफुली किसी को कहीं पे डाउट नहीं होगा। बाकी नेक्स्ट COMBAT में देखते हैं।